दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे embryology से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे कि types of eggs, cleavage, morula, blastula, gastrula, और इसी के साथ साथ हम embryology से जुड़े हुए एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे। तो आपको बता दें कि बायोलॉजी से जुड़े हुए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कम से कम तीन से चार क्वेश्चन embryology से पूछे जाते हैं। तो यदि आपका इन सभी टॉपिक से जुड़ा हुआ कंसेप्ट क्लियर होता है तो आप आसानी से सभी एमसीक्यू को सॉल्व कर पाएंगे। तो वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यदि हम बात करें embryology की, तो embryology के अंतर्गत जो फर्टिलाइज एग होता है, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि जो जाइगोट होता है, वह एक एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। अब यहाँ पर बात आती है कि एग्स कितने प्रकार के होते हैं। तो जो अंडे होते हैं वो तीन प्रकार से बांटे गए हैं। पहला पॉइंट है अमाउंट ऑफ यॉल्क, यानी कि पीतक की मात्रा के आधार पर। दूसरा है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ यॉल्क, यानी कि पीतक के वितरण के आधार पर। और तीसरा है बेस्ड ऑन सेल, यानी कि अंडे के कवच के आधार पर। तो इन थ्री बेसिस पर एग को क्लासीफाई किया गया है। तो आइए वन बाय वन सभी टॉपिक को शॉर्ट में डिस्कस करते हैं और इसके एग्जाम्पल को जानते हैं। तो सबसे पहला टाइप है अमाउंट ऑफ यॉल्क, यानी कि पीतक की मात्रा के आधार पर। तो किसी भी अंडे में पीतक की मात्रा कितनी है उस आधार पर हम एग को चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहला है alecithal एग, हिंदी में इसे कहते हैं अपीतकीय अंडे। तो alecithal एग क्या होते हैं? ऐसे अंडे जिसमें यॉल्क एब्सेंट होता है उन्हें हम कहते हैं alecithal एग। तो alecithal एग किसमें पाया जाता है? alecithal एग पाया जाता है ह्यूमन एग में, इसका एग्जाम्पल है ये। तो एग्जाम्पल को याद रखिएगा, ह्यूमन एग में यॉल्क एब्सेंट होता है। दूसरा है माइक्रोलेसिथल एग, इसे हिंदी में कहते हैं सूक्ष्म पीतकीय अंडे, यानी कि ये ऐसे अंडे होते हैं जिनमें कि यॉल्क बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। यदि हम बात करें एग्जाम्पल की, तो सी अर्चिन, स्टारफिश, इनमें माइक्रोलेसिथल एग पाए जाते हैं। जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, आपको बहुत कम मात्रा में यॉल्क प्लेटलेट्स दिखाई दे रहे होंगे। तीसरा है Mesolecithal एग, यानी कि मध्य पित्तकी अंडे। तो ये ऐसे अंडे होते हैं जिनमें कि यॉल्क जो होता है मॉडरेट अमाउंट में, यानी कि मध्यम मात्रा में पाए जाते हैं। न तो ये बहुत अधिक होते हैं और न ही बहुत कम होते हैं, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। तो एग्जाम्पल की बात करें, एम्फीबियन हो गए, पेट्रोमाइजॉन हो गए, और जो लंग फिशेज हैं उनमें Mesolecithal एग पाए जाते हैं। चलते हैं फोर्थ टाइप की ओर, जो कि है पॉलीलेसिथल एग। इसे हम मैक्रोलेसिथल एग भी कहते हैं। हिंदी में इसे हम कहते हैं अतिपीतकी अंडे। तो ये ऐसे अंडे होते हैं जिनमें कि यॉल की मात्रा बहुत अधिक होती है। और ये किसमें पाए जाते हैं? जैसे कि रेप्टाइल हो गए, बर्ड्स हो गए। इसके अलावा जो अंडे देने वाले मैमल्स हैं, इनके जो अंडे होते हैं वो होते हैं पॉलीलेसिथल एग।
आइए नेक्स्ट हम देखते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ यॉल के आधार पर यानी कि पीतक के वितरण के आधार पर ये कितने प्रकार के होते हैं। तो यदि हम यॉल के वितरण के आधार पर देखें तो इसका पहला जो टाइप है वो है isolecithal या फिर उसे हम कह सकते हैं होमोलेसिथल एग। तो इस प्रकार के एग में जो यॉल्क होता है वो समान रूप से वितरित रहता है। तो यदि हम बात करें एग्जाम्पल की तो isolecithal egg protochordates, Herdmania, Branchiostoma इन सभी में पाए जाते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ यॉल्क के आधार पर जो दूसरा टाइप है, दूसरा टाइप है telolecithal एग। तो telolecithal एग में क्या होता है, जो यॉल्क होता है वो किसी एक पोल पर पाया जाता है, यानी कि किसी एक ध्रुव पर पाया जाता है, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। तो यदि बात करें हम एग्जाम्पल की तो फ्रॉग के एग में आपको telolecithal एग देखने को मिलेगा। अगला है सेंट्रोलेसिथल एग, जिसे हिंदी में बोलते हैं केंद्र पीतकी अंडा। तो जैसा कि ये नाम से ही क्लियर है, आप देख भी सकते हैं फिगर में कि इनमें जो यॉल्क होता है वो अंडे के सेंटर में पाया जाता है। तो जितने भी इंसेक्ट हैं यानी कि आर्थ्रोपोड्स हैं उनमें आपको सेंट्रोलेसिथल एग देखने को मिलता है। तो आइए चलते हैं अगले टॉपिक की ओर और, और हमारा अगला टॉपिक है क्लीवेज यानी कि विदलन। तो विदलन होता क्या है, जो फर्टिलाइज एग होते हैं या फिर हम कह सकते हैं जो जाइगोट होते हैं उनमें माइटोटिक डिवीज़न यानी कि समसूत्री विभाजन होता है और इस समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस और इसी प्रकार अनेक डॉटर सेल का निर्माण होता है और इन्हें हम कोरक खंड यानी कि ब्लास्टोमियर कहते हैं। तो इसके बाद हम देखेंगे कि जो क्लीवेज है इसके कई टाइप्स होते हैं। तो सबसे पहला टाइप्स देखते हैं। तो पहला टाइप है holoblastic cleavage. तो जो होमोलेसिथल है, मीसोलेसिथल है या फिर जो alecithal एग हैं उनमें जाइगोट का बहुत तीव्र गति से और पूर्ण रूप से विदलन होता है। तो इस प्रकार के विदलन यानी कि विभाजन को हम holoblastic या फिर टोटल क्लीवेज कहते हैं। तो याद रखिएगा, जब जाइगोट का पूर्ण रूप से और बहुत तीव्र गति से विभाजन होता है तो उसे हम बोलते हैं holoblastic cleavage. अब यदि हम बात करें holoblastic cleavage के प्रकार की तो यह कुल तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है इक्वल holoblastic, दूसरा है अनइक्वल holoblastic और तीसरा है meroblastic. तो बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं और इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो यदि हम बात करें इक्वल holoblastic की, तो जो ब्लास्टोमियर होते हैं वो लगभग समान होते हैं। तो आइए देखते हैं कि इक्वल holoblastic किन एनिमल में पाए जाते हैं। इसके एग्जाम्पल क्या हैं? तो जैसे बात करें इकाइनोडर्म्स, एम्फिऑक्सस जो प्लेसेंटल मैमल्स होते हैं, इनमें इक्वल holoblastic क्लीवेज पाया जाता है। holoblastic क्लीवेज का दूसरा टाइप है अनइक्वल holoblastic क्लीवेज। तो अनइक्वल holoblastic क्लीवेज क्या होता है? यदि ऊपर के चार छोटे माइक्रोमियर और नीचे के चार यॉल्क भरे यानी कि मैक्रोमियर्स होते हैं तो इस प्रकार के holoblastic क्लीवेज को हम कहते हैं अनइक्वल holoblastic क्लीवेज, और ये पाया जाता है एम्फीबियन में और मछलियों में। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में बहुत इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला है meroblastic. तो meroblastic में क्या होता है कि जो जाइगोट होता है वो पूरी कोशिकाओं में बदल नहीं पाता और इस प्रकार का जो क्लीवेज होता है वो अपूर्ण या फिर आंशिक होता है। जैसे कि यदि हम बात करें अधिकतर मछलियां हैं, रेप्टाइल्स हैं, एवीज हैं, इनमें meroblastic क्लीवेज पाया जाता है। तो आइए चलते हैं एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के स्टेजेस की ओर। तो सबसे पहला है मोरुलेशन। तो जब जाइगोट का क्लीवेज होता है और क्लीवेज के फलस्वरूप 16 या उससे अधिक कोशिकाओं की ठोस संरचना बनती है तो उसे हम बोलते हैं मोरुला। तो यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम में, और क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि वह कौन सी अवस्था है जिसमें कि ठोस पिंड बनता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन होगा मोरुला। मारुलेशन के बाद है ब्लास्टुलेशन। तो मारूला बनने के बाद उसमें क्या होता है, कोशिका विभाजन चलता रहता है और कोशिका विभाजन के फलस्वरूप उसके बीच में एक गुहा बन जाती है जो कि एक खोखली गेंद या फिर गुहा बनाती है, और इस संरचना को हम बोलते हैं ब्लास्टुला। तो मारूला हो गया आपका ठोस गेंद या फिर कह सकते हैं ठोस पिंड, और ब्लास्टुला आपका हो गया खोखला गेंद। अब ब्लास्टुला के बाद आता है गैस्टुलेशन। तो गैस्टुलेशन में क्या होता है कि इन्वेजिनेशन होता है, जिसके फलस्वरूप जो ब्लास्टुला के अंदर जो सिलोम है यानी कि जो रिक्त स्थान है वो धीरे धीरे खत्म होने लगता है। तो इस प्रकार से जो मोनोब्लास्टिक ब्लास्टुला है वह डिप्लोब्लास्टिक गैस्टुला में चेंज होने लगता है, और इसी को बोलते हैं हम गैस्टुला या फिर गैस्टुलेशन। और इसके बाद लास्ट में होता है ऑर्गेनोजेनेसिस, यानी कि ऑर्गन्स का फॉर्मेशन होता है। ऑर्गन का फॉर्मेशन किससे होता है? ये लेयर होते हैं इक्टोडर्म, मीजोडर्म और इंडोडर्म। इन तीनों लेयर से बाकी ऊतक और अंगों का विकास होता है और इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस। तो इस प्रकार से एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता रहता है और आगे चलकर जो एम्ब्रियो है वह एडल्ट के रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।